19 अगस्त से 25 अगस्त तक का समय कुंभ राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूं अगस्त माह के इस साप्ताहिक राशिफल के बारे में। 19 से 25 अगस्त तक ग्रहों की स्थिति किस तरह से आपकी दिनचर्या को प्रभावित करने वाली है, तो सारी जानकारी आपको विस्तार से मिलेगी, इसीलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जाएं। तो देखिए, 19 अगस्त से और 25 अगस्त तक की बात कर रहे हैं। 19 अगस्त का दिन ही जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है, क्योंकि ये दिन रक्षाबंधन का दिन है। सावन माह की पूर्णिमा तिथि है और पूर्णिमा का दिन अपने आप में विशेष होता है, खास होता है, जो कि इस सप्ताह की शुरुआत ही इस विशेष दिन के साथ हो रही है। अब देखिए, श्रावणी पूर्णिमा है और पूर्णिमा का दिन मां लक्ष्मी को तो समर्पित होता ही है, लेकिन ये रक्षाबंधन का पर्व भी है, भाई बहनों के प्रेम का ये पर्व है। साथ में इस मही, इस सप्ताह में जो एक परिवर्तन होगा वो होगा बुध का। बुध सिंह राशि में और सिंह राशि से कर्क राशि में प्रवेश कर जाएंगे, जो कि 19 अगस्त के दिन ही करेंगे। कर्क राशि में प्रवेश करना, जो कि काल पुरुष चक्र की चौथी राशि है और यहाँ कुंभ राशि के लोगों के लिए छठे घर में बुध का प्रवेश होगा, तो ये कई तरह के रिजल्ट देने वाला होगा। अब इनका जो प्रभाव है, बाकी जो ग्रहों की स्थिति है वो ऐसे ही रहने वाली है। अब इनका जो प्रभाव है वो किस तरह से होने वाला है, चलिए जानते हैं विस्तार से। तो सबसे पहले मैं पहले ही दिन की बात करूंगी 19 अगस्त के बारे में, जो कि सावन पूर्णिमा का दिन है, रक्षाबंधन का दिन है। देखिए, पूर्णिमा का दिन जैसा कि मैंने कहा विशेष दिन होता है। इस दिन कुछ दान पुण्य किए जाते हैं। सफेद चीज का दान आप जरूर करें, जैसे दही हो गई, दूध हो गया, चावल हो गया, चीनी हो गई, कोई भी एक चीज उसका थोड़ा सा दान आप कर दें। एक तो पितरों के लिए बहुत अच्छा होता है, पितरों की आत्मा को शांति मिलती है और साथ में सावन माह भी चल रहा है, तो क्या ही कहने इस दिन के। और दूसरी चीज है कि ये जो दिन है ये सोमवार का दिन है और सावन माह का ये अंतिम सोमवार है, तो इसलिए भी विशेष ही खास होने वाला है। अब चलिए राशिफल की बात अगर हम करें तो हर व्यक्ति के जीवन में छोटी मोटी दिक्कतें तो आती रहती हैं, ऐसा नहीं किसी के जीवन में दिक्कतें ना आए, लेकिन अगर हम थोड़ा सा उनको नजरअंदाज करें और उन चीजों पर फोकस करें जो आपके जीवन में अच्छी चल रही हैं, तो ये सप्ताह आपके लिए शुभ रहेगा। इस सप्ताह में आपको अपनी मेहनत का पूरा फल भी मिलेगा और अपने करियर के लिए, अपने व्यापार करते हैं तो आप, आपका जॉब है तो या आपकी दुकानदारी है तो उस दिशा में जो आप प्रयास कर रहे हैं उन प्रयासों के द्वारा आपको अच्छे रिजल्ट भी मिलेंगे। आपका पद बढ़ेगा, प्रतिष्ठा बढ़ेगी। और उन लोगों की बात करूं खास तौर से जो राजनीति के फील्ड से जुड़े हैं, तो उनके लिए ये सप्ताह गुड लक लेकर आया है।
इस सप्ताह आपकी झोली में कोई बड़ा पद गिर सकता है। आपकी झोली में कुछ ऐसी ऐसे मान सम्मान की ऐसी वस्तु गिरेगी जहां सत्ता पक्ष से जुड़े लोगों के लिए बहुत उत्तम रहेगा। आपका मेल मिलाप भी बढ़ेगा, मान सम्मान भी बढ़ेगा वहां आपका। तो ये आपके पद में एक तरह से बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। नौकरी पेशा लोगों के लिए कार्य क्षेत्र में काफी अनुकूलता बनी रहेगी। आप अपनी सूझबूझ से आपके जो विरोधी हैं उन विरोधियों को काबू कर पाएंगे, कामयाबी हासिल कर पाएंगे। विरोधियों के सामने आप ऐसा नहीं कि झुक कर रहेंगे, विरोधियों के सामने आप डट कर खड़े रहेंगे। कुंभ राशि के उन जातकों की अगर मैं बात करूं जो तकनीकी फील्ड से जुड़े हुए हैं, टेक्निकल फील्ड से जो जुड़े हुए हैं, इस सप्ताह का जो मध्य माह के मध्य भाग का समय है उसके बाद के तीन दिन बहुत शुभ होने वाले हैं। किसी इलेक्ट्रॉनिक कारोबार को करते हैं, कोई इलेक्ट्रॉनिक शॉप है, कोई इलेक्ट्रॉनिक शोरूम है, तो बड़े लाभ की प्राप्ति का योग आपके लिए बना हुआ है। सप्ताह के उत्तरार्ध में कोई वरिष्ठ व्यक्ति, किसी अनुभवी व्यक्ति के द्वारा आपको कोई ऐसा मार्गदर्शन प्राप्त होगा जिससे आपके घर और घर से बाहर दोनों ही जगह आपका सम्मान होने वाला है। परिवार में भी आपके जो सलाह है, जो आपके फैसले हैं, उनकी तारीफ होगी, क्योंकि आपके द्वारा दिए गए फैसले, आपके द्वारा ली गई सलाह आपके लिए बहुत अच्छी रहेगी, दूसरों के लिए काफी अच्छी रहेगी। तो इस दृष्टि से देखा जाए तो ये जो समय है ये कहीं ना कहीं बहुत महत्वपूर्ण है, काफी अच्छे रिजल्ट आपको दिला रहा है। अब देखिए कुंभ कुंभ राशि के जातकों के लिए छठे भाव में यहाँ बुध देव चले जाएंगे जो कि कर्क राशि में गए हैं, और यहाँ इनके लिए कुछ व्यापार में चुनौतियां तो आएंगी लेकिन साथ में अवसर भी मिलेंगे। चुनौतियां आएंगी लेकिन अवसर भी मिलेंगे। अब उन चुनौतियों को पार करके अवसर को अवसर पर जब आप काम करेंगे तो उसे आप अच्छी गति दे पाएंगे, अच्छी दृष्टि आपको मिलेगी। अपने कार्यस्थल पर आपके जो नए प्रोजेक्ट्स हैं उन पर काम करने का मौका भी मिलेगा, तो उन पर काम करेंगे तो और भी ज्यादा अच्छा रहेगा। आप देखिए इस समय अवधि में अपने पुरानी समस्याओं से कुछ निजात पाते हुए दिखाई देंगे। आपका जो चौथा घर है वहां गुरु बृहस्पति विराजमान है। गुरु बृहस्पति आर्थिक स्थिति के स्वामी भी हैं, जो अच्छे मुनाफे के योग बनाएंगे, जिसके कारण आप एक अपने मुनाफे में एक बड़े हिस्से को संचय भी कर पाएंगे। यानी कि पैसा हाथ में आया लेकिन वो खर्च ना हो गए, उसमें से संचय भी आप जरूर कर पाएंगे। आपके लिए ये एक बेनिफिट वाला समय होगा इस सप्ताह में। अब अगर आप रियल एस्टेट के किसी प्रोजेक्ट से जुड़े हैं, जमीन प्रॉपर्टी में निवेश कर रहे हैं, तब भी आपके लिए स्थितियां अच्छी बनी हुई हैं। आपके अंदर एक बड़ी एक गजब की एक क्वालिटी है, दूसरों को खुश करने की क्षमता। ये जो आपकी एक क्षमता है ये आपके पारिवारिक जीवन में शांति बनाकर रखेगी।
लेकिन बस थोड़ी सी इन चीजों पर ध्यान रखना है कि अपनी बातों को दूसरों पर थोपना नहीं है। एक होता है अपनी बातें बताना, एक होता है उसको मजबूर करना कि यही तुमको करना है, तो ये आपको नहीं थोपना है, इससे आपको बचना होगा तो अच्छा रहेगा। बाकी अधिकतम ग्रहों की दृष्टि की अगर बात की जाए तो भाग्य का साथ देने के लिए आपके लिए वो कार्य करेंगे और आपके करियर में भी कुछ चुनौतियों बाधाओं से हटकर आप उनका सामना करके बहुत अच्छी उन्नति प्राप्त कर सकते हैं इस सप्ताह में। ये सप्ताह बहुत ही भाग्यशाली है आपके लिए। इस सप्ताह को आप देखेंगे तो बहुत भाग्यशाली रहेगा। और शिक्षा की अगर बात की जाए तो उच्च शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े हैं तो इस सप्ताह का मध्य भाग और इस सप्ताह का अंतिम भाग सबसे ज्यादा शुभ रहेगा। शुरुआत में थोड़ा सा मन भी डाइवर्ट रहेगा, त्योहार वगैरह भी हैं तो कहीं ना कहीं आपका मन यहाँ से हटा रहेगा। लेकिन आप अगर किसी विषय को समझने में आपको कठिनाई आ रही थी तो उस विषय को आप अच्छे से समझ पाएंगे। रिश्तों की बात कर लेते हैं तो रिश्तों के मामले में देखा जाए तो यहाँ जीवन साथी का सहयोग और समर्थन मिलेगा, घर का माहौल सुखमय रहेगा, शांतिपूर्ण आपका माहौल घर का बना रहेगा। प्रेम प्रसंग की दृष्टि से भी देखा जाए तो पूरी तरह से अनुकूल दिख रहा है। आपके जो लव पार्टनर है उसके साथ आपकी ट्यूनिंग अच्छी बनी रहेगी, लोग आपके प्रेम और सामंजस्य की तारीफ कर पाएंगे और आपका जीवन साथी इस सप्ताह में आपको कोई सरप्राइज गिफ्ट भी दे सकता है, जिससे आपका मन बहुत प्रसन्न हो जाएगा। अब सरप्राइज गिफ्ट मिलेगा तो देखिए मन में प्रसन्नता का भाव तो आने ही वाला है। साथ में दोस्तों के साथ कुछ आप मौज मस्ती के लिए भी कहीं थोड़ा बहुत जा सकते हैं। ये समय सुख सुविधा से जुड़ी किसी नई चीज के खरीदने का भी है, जिससे घर में खुशियों का माहौल बन जाएगा। इस तरह का भी ये आपके लिए समय बना हुआ है। अब उपाय की बात कर लेते हैं कि क्या उपाय आपके लिए उत्तम रहने वाला है। तो देखिए उपाय के तौर पर हनुमान जी की पूजा अच्छी रहेगी। सुंदरकांड का पाठ शनिवार के दिन कर सकते हैं और शनिवार के ही दिन पीपल के नीचे एक सरसों के तेल का दीपक जलाएं, पेड़ को हाथ ना लगाएं, सरसों का तेल का दीपक जलाकर और वापस अपने घर आ जाएं। और साथ ही चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें।